वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel YUBAN ACADEMY पे स्वागत है। आज हम साइंस का 20 v.v.i question लेके आए हैं जो आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नेम है एथेनॉइक अम्ल, मेथेनॉइक अम्ल, मेथेनॉल, एथेनॉल। तो एसिटिक अम्ल जो है इसका आईयूपीएसी नेम जो होता है वो होता है एथेनोइक अम्ल। क्या होता है एसिटिक अम्ल का? एथेनोइक अम्ल। और मेथेनोइक अम्ल जो है ये फॉर्मिक अम्ल का आईयूपीएसी नेम है। किसका है? फॉर्मिक अम्ल का। ये फॉर्मिक अम्ल का आईयूपीएसी नेम है। आईयूपीएसी नेम किसका है? मेथेनोइक अम्ल जो है ये फॉर्मिक अम्ल का आईयूपीएसी नेम है। और एसिटिक अम्ल का जो है आईयूपीएसी नेम वो एथेनोइक अम्ल हो जाता है। और ये जो मेथेनॉल है ये फॉर्मल्डिहाइड का है और एथेनॉल जो है ये एसिटल्डिहाइड का है। चारों याद रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एसिटिक अम्ल का जो आईयूपीएसी नेम हो गया वो हो गया एथेनोइक अम्ल, और जो फॉर्मिक अम्ल का जो आईयूपीएसी नेम है वो एथेनोइक अम्ल हो गया, और मेथेनॉल जो है ये फॉर्मल्डिहाइड का आईयूपीएसी नेम है, और एथेनॉल जो है ये एसिटल्डिहाइड का फॉर्मिक अम्ल है। चारों याद रख लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दो नंबर में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अष्टक सिद्धांत को किसने प्रतिपादन किया। तो अष्टक सिद्धांत जो है ये कौन दिया था? ये दिया था न्यूलैंड साहब ने दिया था अष्टक नियम। तो ये याद रख लेना है कि अष्टक नियम जो है न्यूलैंड साहब ने दिया था। और तिर्यक नियम जो है डोबेराइनर ने दिया था। और वर्तमान में जो आवर्त सा-, सारणी है ये मोजले का है, लेकिन आवर्त सारणी का जो है आविष्कार अगर पूछेगा कौन किया, तो आवर्त सारणी का जो आविष्कार है मेंडलीफ ने किया, लेकिन आधुनिक जो आवर्त सारणी है ये मोसले का आवर्त सारणी है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका? अष्टक नियम किसने प्रतिपादन किया? तो न्यूलैंड ने। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वसन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है? उपचयन, संयोजन, उष्माक्षेपी, उष्माशोषी। तो श्वसन जो है एक प्रकार की उष्मा उष्माक्षेपी अभिक्रिया है। कौन है? उष्माक्षेपी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चार नंबर में कि बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? प्रत्यावर्ती धारा, दिष्ट धारा, प्रत्यावर्ती और अदिष्ट दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो बैटरी से जो हम दिष्ट धारा प्राप्त करते हैं, कौन सी धारा? दिष्ट धारा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पाँच नंबर में है कि अ-, कौन अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी ग्रंथि जैसा व्यवहार करता, मतलब मिक्स्ड ग्लैंड कौन है वो पूछ रहा है। अग्नाशय, पीयूष ग्रंथि, अंडाशय, वृषण। तो अग्नाशय जो है वो मिक्स्ड ग्लैंड है। अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों ग्रंथि कहा जाता है अग्नाशय को। पीयूष ग्रंथि को क्या कहा जाता है? मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। तो इसका क्या होगा? अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी किस ग्रंथि को कहा जाता है? तो अग्नाशय को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं छः नंबर में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि ऑक्जेलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत निम्नलिखित में से कौन है। मतलब ऑक्जेलिक अम्ल किसमें पाया जाता है? संतरा में, टमाटर में, सिरका में, इमली में। तो टमाटर में जो है ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है। किसमें? टमाटर में। संतरा में अगर पूछेगा तो संतरा में आपको हो जाएगा सिट्रिक अम्ल। क्या होगा? सिट्रिक अम्ल संतरा में पाया जाता है। अगर सिरका में पूछेगा, ये काफ़ी बार पूछा जा चुका है कि सिरका में कौन सा अम्ल होता है, तो इसमें एसिटिक अम्ल होता है। कौन सा? एसिटिक अम्ल सिरका में पाया जाता है। इमली में भी याद रख लेना, इसमें टॉर्टरिक अम्ल पाया जाता है। कौन सा? टॉर्टरिक अम्ल इमली में पाया जाता है। ऑक्जेलिक अम्ल किसमें हो गया? टमाटर में हो गया, संतरा में सिट्रिक अम्ल हो गया, सिरका में सिट्रिक अम्ल हो, हो गया और इमली में कौन सा हो गया? टॉर्टरिक अम्ल। चारों याद रख लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं सात नंबर में कि वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर धातु की क्रियाशीलता बढ़ती है, घटती है, अपरिवर्तित रहती है। तो ऊपर में हम जैसे ऊपर से नीचे जैसे वर्ग में हम आएंगे तो वहाँ पे धातुओं की क्रियाशीलता जो है वो बढ़ती है। क्या होती है? बढ़ जाती है। तो क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा कि बढ़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं आठ नंबर में कि अम्ल वे पदार्थ है जो जल में घुलकर देता है H plus ion, O H minus ion, C L minus ion, तो ओ माइनस आयन। तो अम्ल अगर जल में घुलेगा तो वो H plus ion देता है। कौन सा आयन देता है? H plus. अगर क्षार होगा, भस्म होगा, वो अगर जल में घुलेगा तो वो ओ एच माइनस आयन देता है। लेकिन अम्ल जो जल में घुलकर H plus ion देता है। दोनों बात याद रख लेना। अगर क्षार यानी भस्म घुलेगा जल में तो वो जो है ओ एच माइनस देगा, अगर अम्ल जल में घुलेगा तो एच प्लस आयन देगा। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नौ नंबर में है कि परिपथ में विद्युत धारा की माप किससे की जाती है? वोल्ट मीटर से, आमीटर से, गैल्वेनोमीटर से, इनमें से सभी से। तो परिपथ में जो विद्युत धारा है उसको हम आमीटर से मापते हैं। किससे मापते हैं? आमीटर से। ऑप्शन नंबर ए बी इसका राइट आंसर होगा। दस नंबर क्वेश्चन है कि कठोर जल में सॉरी कठोर जल को मृदु बनाने के लिए सोडियम के किस यौगिक का उपयोग किया जाता है? Sodium chloride, sodium carbonate, sodium hydroxide, sodium hydrogen carbonate. तो कठोर जल को जो है मृदु बनाने के लिए हम सोडियम कार्बोनेट का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं? सोडियम कार्बोनेट का। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ग्यारह नंबर में है कि मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस पाया जाता है? उत्तल लेंस, अवतल लेंस, वलयाकार, समतल लेंस। तो मानव नेत्र में जो है उत्तल लेंस पाया जाता है। कौन सा लेंस पाया जाता है? उत्तल लेंस। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बारह नंबर कि फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में अंगूठा किस दिशा को संकेत करता है? धारा को, चुंबकीय क्षेत्र को, बल को, इनमें से कोई नहीं। तो फ्लेमिंग के जो वाम हस्त नियम में है, अंगूठा जो है बल को निरूपित करता है। किसको करता है अंगूठा? बल को। और जो तर्जनी हो गया वो चुंबकीय क्षेत्र को करता है। कौन? तर्जनी जो है वाम हस्त में वो चुंबकीय क्षेत्र को करता है। और मध्यमा जो है वो धारा को निरूपित करता है। कौन? मध्यमा। तीनों चीज याद रख लेना है कि वाम हस्त में जो है मध्यमा धारा को, तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र को और अंगूठा जो हो गया, हो गया वो बल को निरूपित करता है। तीनों इंपॉर्टेंट है, तीनों याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं तेरह नंबर पे कि पिट्यूटरी ग्रंथि नियंत्रित होती है एड्रिनल ग्रंथि द्वारा, थायराइड ग्रंथि द्वारा, हाइपोथैलेमस द्वारा। तो पिट्यूटरी ग्लैंड जिसको मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं वो हाइपोथैलेमस के द्वारा नियंत्रित होता है। किसके द्वारा? हाइपोथैलेमस के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, चौदह नंबर में है, एक मिनट, हाँ, कि धातु के ऑक्साइड जल में घुलकर क्या बनाते हैं? भस्म, क्षार, लवण, कुछ नहीं। तो धातु के जितने भी ऑक्साइड है वो जल में घुलकर क्षार बनाता है। कौन क्या बनाता है? क्षार बनाता है। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पंद्रह नंबर में है कि जल जल विद्युत संयंत्र किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है? तो जल विद्युत संयंत्र जो है वो स्थितिज ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। किसको? स्थितिज ऊर्जा को। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि स्थितिज ऊर्जा को जल विद्युत संयंत्र जो है विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं सोलह नंबर में, हाइड्रा में लैंगिक जनन की विधि है मुकुलन, पुनर्जनन, जीवाणु जनन, विखंडन। तो हाइड्रा में जो है लैंगिक जनन वो मुकुलन के द्वारा होता है। किसके द्वारा? मुकुलन के द्वारा। इसमें ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि हाइड्रा में होता है लैंगिक जनन, अलैंगिक जनन। तो वो याद रखना है कि हाइड्रा में होता है लैंगिक जनन और इसकी विधि जो है वो मुकुलन है। क्या है? मुकुलन। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सत्रह नंबर पे है कि निम्न में से कौन सी धातु जल से अभिक्रिया करती है? मरकरी, कॉपर, गोल्ड, पोटेशियम। तो पोटेशियम जो है ये जल से अभिक्रिया करती है, ये इसमें सब धातु है लेकिन पोटेशियम जो है ये जल से अभिक्रिया करती है, लेकिन मरकरी, कॉपर, गोल्ड ये तीनों जो हो गया जल से अभिक्रिया नहीं करता। और याद रख लेना एक दो गो जो जल से अभिक्रिया करता है, पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, ये भी जल से अभिक्रिया करता है ठंडे जल से, और एक कैल्शियम, ये भी याद रख लेना, कैल्शियम, ये तीनों याद रख लेना कि पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम ये तीनों जो है जल से अभिक्रिया करता है। और भी है लेकिन ये तीन ही याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, इसी से काम चल जाएगा। उसके बाद मरकरी, कॉपर, गोल्ड ये तीनों जो हो गया ये जल से अभिक्रिया नहीं करती है। तो यहाँ पूछ रहा है कि जल से अभिक्रिया कौन करती है, तो पोटेशियम हो गया, ये जल से अभिक्रिया करती है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अठारह नंबर में कि ग्लूकोज के एक अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते? चार, छः, आठ, बारह। सबसे पहले ग्लूकोज का सूत्र क्या होता है? सिक्स सिक्स एच बारह और ओ सिक्स, यही ना होता है। तो यहाँ देखिए कार्बन का कितना अणु है? छः अणु है। हाइड्रोजन का कितना, सॉरी परमाणु है, बारह है, और ऑक्सीजन का परमाणु कितना है? छः है। तो यहाँ अगर पूछेगा कार्बन का परमाणु कितना है कि ग्लूकोज में, तो छः हो जाएगा। अगर पूछेगा कि ग्लूकोज में हाइड्रोजन के कितने परमाणु है तो बारह हो जाएगा। अगर पूछेगा ऑक्सीजन के कितने परमाणु है ग्लूकोज में तो छः। तो यहाँ पूछ रहा है किसका कि ऑक्सीजन का पूछ रहा है, तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सूत्र याद रखना है, उसके बाद ऑटोमेटिक निकल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं उन्नीस नंबर पे कि शुद्ध जल का पीएच मान होता है, तो शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? सात होता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है कि शुक्राणु बनता है वृषण में, मूत्राशय में, गर्भाशय में, अंडाशय में। तो शुक्राणु जो है ये वृषण में बनता है। किसमें बनता है? वृषण में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वृषण जो है सबसे प्रमुख पुरुष का जो है जनन अंग है, तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, शुक्राणु वृषण में बनता है। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।